Astro Raghav channel में आप सभी का स्वागत है। आज के shubh muhurat के बारे में जान लीजिए। आज आपका दिन मंगलमय रहे, यही हमारी शुभकामना है। और हम प्रस्तुत कर रहे हैं खास आपके लिए आज के दिन के विशिष्ट मुहूर्त के बारे में। अगर आज आप वाहन खरीदने का विचार कर रहे हैं या कोई नया व्यापार आरंभ करने जा रहे हैं तो आज के shubh muhurat में करें ताकि आपके कार्य सफलतापूर्वक संपन्न हो सके। ज्योतिष एवं धर्म की दृष्टि से इन मुहूर्तों का विशेष महत्व होता है और मुहूर्त और चौघड़िए के आधार पर हम आपके लिए प्रतिदिन खास मुहूर्त का सौगात लेकर के आते हैं। प्रस्तुत है आज के shubh muhurat के बारे में। शुभ विक्रमी संवत 2080 है, शक संवत 1945 है, हिजरी सन 1444 है, ईस्वी सन 2023 है। समंतर नाम पिंगल है और इसी प्रकार से सावन का महीना, सावन का महीना चल रहा है। बहुत ही अच्छा पर्व इसमें आते हैं। शिव जी की जो कोई भी आराधना करता है उसका कल्याण हो जाता है। सावन का महीना जैसे कि आपको मालूम होना चाहिए कि शुरू हो चुका है। तो सावन का महीना आज कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है, भरणी नाम का नक्षत्र है। इसके बारे में हम आपको विस्तार से बात करेंगे, विस्तार से सारी बात बताएंगे कि कृष्ण पक्ष की जो यह दसवीं तिथि होती है इसका क्या महात्म होता है और इसमें जन्मे हुए बालक के कैसे कर्म होते हैं, कैसे उसको जो है उन्नति मिलती है, भरणी नाम नक्षत्र कैसे होता है, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। अब पहले जान लेते हैं shubh muhurat के बारे में कि shubh muhurat कौन सा है। aaj ka shubh muhurat विक्रमी संवत का जो है आज बहुत ही अच्छा मुहूर्त है। आज ग्यारह बज के बयालीस मिनट से शुरू होगा। अभिजीत मुहूर्त जो बारह बज के छत्तीस मिनट पर चलेगा। अगर आप इसमें कोई भी कार्य करते हैं आपका कार्य जरूर ही सिद्ध होगा। तो इस प्रकार से सारी जानकारी आप हमारे से प्राप्त कीजिए। और हम राहु काल के बारे में भी आपको बता देते हैं। राहु काल बारह बज के नौ मिनट से शुरू होगा, ये दोपहर में शुरू होगा और एक बज के बावन मिनट तक रहेगा। ये त्यागने योग्य मुहूर्त होता है और इस मुहूर्त में जो है कोई काम अगर हम करते हैं तो इसमें जो है काम सिद्ध नहीं होता है। तो आप ध्यान दे करके सुनिएगा। अभिजीत मुहूर्त जो होता है सभी, सभी जैसे अशुभ कोई मुहूर्त होता है वो सारे को जो है नष्ट कर देता है, ख़त्म कर देता है। अब हम जान लेते हैं कि कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि के क्या महत्व होते हैं। दसवीं तिथि को धर्मणी तिथि कहते हैं और अगर इस तिथि में शुभ कार्य करते हैं तो शुभ फल प्राप्त होता है।
इसे जो है द्रव्यदा भी कहते हैं। द्रव्यदा का मतलब कहते हैं धन देने वाली तिथि। धन देने वाली तिथि में अगर हम काम करेंगे हमारे को धन मिलेगा। ये तिथि जो है चंद्रमा की दसवीं कला होती है, इसीलिए इसको दसवीं कहते हैं। दसवीं तिथि के स्वामी यमराज को माना गया है और इसमें अगर कोई कार्य करते हैं तो आरोग्य और दीर्घायु धन प्राप्ति होती है। और अगर इस तिथि में कोई बालक जन्म लेता है तो यमदेव की पूजा, यमराज की पूजा उसे अवश्य करना चाहिए। अगर यमराज की पूजा वो करता है बहुत ही लाभ मिलेगा। ज्योतिष में इसका क्या महत्व होता है, अगर ये दसवीं तिथि शनिवार को आ जाती है तो यह मृत्युदा योग बनाती है। और इस योग, इस जो है कार्य में कोई भी अगर कार्य इस दिन करना है, जैसे शनिवार को पड़ गई मृत्युता योग बनाएगी, तो इसमें जो है सारे कार्य वर्जित रहेंगे, इसमें कोई भी कार्य आप नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा जो है अगर ये बृहस्पतिवार को आ जाती है तो सिद्धा कहलाती है, हर कार्य सिद्ध होगा। ऐसे समय में कार्य सिद्ध की प्राप्ति होती है। हम आपको बता दें कि दसवीं तिथि जो है पूर्णिमा तिथियों की भी श्रेणी में आती है। इसमें गए किए गए कार्य सारे कार्य जो है पूरे हो जाते हैं। भरणी नाम के नक्षत्र के बारे में बता देते हैं। कहते हैं कि इसका बहुत नक्षत्र बलवान है, इसीलिए जो है नक्षत्र की जानकारी जरूर होना चाहिए। हमारे जो है ज्योतिष में नक्षत्रों का बहुत ही बड़ा महत्व होता है कि बालक का जन्म हुआ है तो किस नक्षत्र में हुआ है, अच्छे नक्षत्र में होता है, हर कार्य जो है उसका अच्छा होता है। अगर भरणी नाम में, भरणी नाम के नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है तो कद काठी मध्यम रहता है और आपके पास पूरे दांत रहते हैं, मतलब बत्तीस के बत्तीस दांत होंगे। तीव्र बुद्धि होगी, औरों से अलग होता है, मानसिक ललच लिए हुए बहुत समझदार व्यक्ति होता है। खास करके इसको जो है उचित कारण के लिए आप में जो है अधिकांश आयु बहुत लंबी होती है। जिनका जन्म भरणी नक्षत्र में होता है इनका आयु लंबी होती है और इनका जो है नक्षत्र धारक है जो खुद किसी पर बोझ नहीं बनता, ये जो है सबको तारने वाला होता है। जिम्मेदारी का बोझ ये खुद ही उठाता है और ये जो है चालाकी से जो है अगर कोई घृणा करता है इसे, इसको फट पता लग जाता है। कई बार आप स्वयं ही बच्चों जैसा व्यवहार कर करने लग जाते हैं। ये भरणी नक्षत्र में जन्मे हुए बालक का स्वभाव है। आप में से कुछ बहुत ही रचनात्मक ऐसे कार्य होते हैं, विशेष करके दृश्य कलाओं में। इसके लिए आपने जो है हस्त चिकित्सा और चित्रकला बनाते हैं और फोटोग्राफी में भी बहुत ही रुचि रहती है, जो करियर आपके लिए अनुकूल होता है। जैसे उसमें से सेना है, रसायन उद्योग है, औषधि है, कृषि विज्ञान मुख्य हैं। और इस प्रकार से रोमांस के क्षेत्र में इनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। इनको लव मैरिज नहीं करना चाहिए, अरेंज मैरिज इनको करना चाहिए। अपने साथी के द्वारा गलत भी समझे जा सकते हैं और आप जीवन में कुछ अच्छी वस्तुओं के ऐसे शौकीन हैं जो अधिकतर त्वचा रोग और मोटापे के कारण दुखी हो सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।